Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए हमारे सिक्स क्लास complete हो चुकी थी हमारा राजस्थान में और सेवन्थ क्लास भी हमने complete कर ली थी। तो मैंने आपको बताया था कि सिक्स से लेकर टेंथ तक यदि आप REET की तैयारी करेंगे तो वहाँ आपको ये सभी बुक्स पढ़नी बहुत ज़रूरी हैं, RBSE की और जो आपकी अभी स्कूल में चल रही है उसमें हमारा राजस्थान एक अलग से बुक लगी हुई है, तो इसमें सिक्स से टेंथ तक की आपको पूरी करनी है। तो यहाँ हमने सिक्स क्लास को complete किया, सेवन्थ क्लास को complete किया और उसके क्वेश्चन आंसर भी वो हमने अच्छे तरीके से कर लिए हैं। क्वेश्चन आंसर मैंने इस तरीके से आप लोगों को करवाए हैं कि एक पैराग्राफ में, चैप्टर में यदि जितने भी क्वेश्चन निकलते हैं वो सभी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाए हैं। ठीक है, तो जो बच्चे चैप्टर नहीं भी पढ़ पाते हैं तो कोई बात नहीं, क्वेश्चन आंसर उनको बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेने हैं, रट लेने हैं। कोई भी एग्जाम दोगे आप, 1st grade का, 2nd grade का या 3rd grade REET का एग्जाम दोगे तो वहाँ आपको जो बुक है RBSE की बुक और हमारा राजस्थान जो न्यू बुक चल रही है वर्तमान में, इसकी अच्छे से आप लोगों को तैयारी करनी है। REET वाले बच्चे जो हैं सिक्स से टेंथ तक की अच्छे से कवर करेंगे और 2nd grade और 1st grade की तैयारी करने वाले बच्चे जो हैं वह सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की बहुत अच्छे से बुक जो है वो आप लोगों को कवर, कवर करनी है। ठीक है, तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बार-बार बताती रहती हूँ। अभी भी बच्चे फिर भी पूछते हैं हमें कौन सी बुक करनी है। एक तो आपको जो पुरानी RBSE की बुक है बहुत अच्छे से करनी है और जो जिसे आप न्यू NCERT कह रहे हैं उसमें एक लगी हुई है बुक हमारा राजस्थान, तो इसे आपको बहुत अच्छे से करना है सिक्स से लेकर टेंथ तक। तो देखिए आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास एट। जो पिछले वीडियोस हैं सिक्स क्लास के, सेवन्थ क्लास के, वो देखिएगा आप लोग, प्लेलिस्ट में डाले जा चुके हैं। क्वेश्चन आंसर जो है सीरीज वह भी आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो एट्थ क्लास जिसमें चैप्टर हैं, देखिए ध्यान से, 18वीं सदी का राजस्थान, 2nd grade में तो ये टॉपिक ही दिया हुआ है, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम एवं राजस्थान। तो देखिए चैप्टर खुद ही देख लीजिए, एट्थ क्लास है और ऐसे ही हूबहू चैप्टर जो है वो आपके syllabus में दिए हुए हैं, चाहे वो REET का हो, 2nd grade का हो। आधुनिक राजस्थान का निर्माण, जनसंख्या, उद्योग, परिवहन एवं पर्यटन, विकास योजनाएं, जनसाधारण एवं सामाजिक सुधार हेतु राजकीय प्रयास, ग्रामीण एवं शहरी प्रशासन और राजस्थान में कला एवं संस्कृति। तो आज हम करेंगे 18वीं सदी का राजस्थान, इस चैप्टर की आज हम करेंगे रीडिंग। और जैसे ही सभी चैप्टर पूरे हो जाएंगे एट्थ क्लास के, उसके बाद हम हमेशा की तरह करते हैं क्वेश्चन आंसर सीरीज। ठीक है, जो बच्चे चैप्टर नहीं पढ़ पाते हैं तो वो लोग क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो उन्हें देख सकते हैं और उन्हीं से जो है एग्जाम में क्वेश्चन भी आपके आए हुए हैं, आते रहे हैं और आगे भी आएंगे। तो जो बच्चा इन बुक्स को फॉलो करता है उसे किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने और उसके बाद जॉब लेने से कोई नहीं रोक सकता। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। REET की जो test सीरीज़ हम लोगों ने चलाई थी इन चैप्टर से ही, तो उन बच्चों के REET में भी इतने अच्छे मार्क्स आए हैं, 130 प्लस मार्क्स आए हैं, उनको सोचने की ज़रूरत ही नहीं है कि उनका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो तैयारी इसी तरीके से आप लोगों को करनी है। तो देखिए चैप्टर वन है आठवीं क्लास का, अठारहवीं सदी का राजस्थान। तो यहाँ हम पढ़ेंगे कि जब 1707 तक मुगलों का प्रभाव जो है समाप्त होने लगता है, औरंगजेब की जब मृत्यु हो जाती है, तो उसके बाद यहाँ पर राजस्थान में मराठों का प्रभुत्व जो है वह स्थापित होने लग जाता है। ठीक है, दूसरी तरफ अंग्रेज भी यहाँ पर बढ़ रहे थे और मराठा जो थे वह भी यहाँ पर अपनी नीतियां जो है लेकर आ रहे थे। ठीक है, तो यही हम सब कुछ पढ़ने वाले हैं कि 18वीं सदी में राजस्थान का क्या प्रभाव यहाँ पर। तो यही हम पढ़ने वाले हैं कि 18वीं सदी के राजस्थान में यहाँ पर कौन-कौन से लोग जो हैं यहाँ आकर अपना प्रभुत्व स्थापित करते हैं, कैसी स्थिति रहती है राजस्थान की। मराठा शक्ति को सर्वप्रथम शिवाजी ने संगठित किया। किसने किया? शिवाजी ने संगठित किया। औरंगजेब की मृत्यु के बाद 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद मराठा शक्ति ने उत्तर भारत में विस्तार की नीति अपनाई। मराठा यहाँ पर एंटर होने लगे थे, जिसमें उन्होंने मालवा और गुजरात में आक्रमण करने लगे। तो सबसे पहले जो मध्य प्रदेश है वहाँ और गुजरात, यहाँ से वो आक्रमण करने लगे। मराठों का मालवा और गुजरात पर आक्रमण राजस्थानी शासकों के लिए चिंता का विषय बन गया। राजस्थान में सर्वप्रथम 1711 ईस्वी में मराठों ने मेवाड़ में प्रवेश किया। सबसे पहले कहाँ किया? मेवाड़ में प्रवेश किया 1711 ईस्वी में। तो पहले से ही राजस्थान के शासक जो थे वो पहले से ही मुगलों के अधीन हो चुके थे और जब मुगलों का प्रभाव जो है औरंगजेब की मृत्यु के बाद थोड़ा-थोड़ा ढीला पड़ने लगा था, तो उन्होंने सोचा कि अब हम आज़ाद हो गए हैं, लेकिन यहाँ मराठे जो थे वह भी प्रवेश करने लग जाते हैं। 1720 ईस्वी में पेशवा बाजीराव ने मराठा ध्वज अटक से कटक तक फहराने का लक्ष्य निर्धारित कर लिया। अतः उत्तरी भारत की ओर मराठा अग्रसर होने लगे। 1726 ईस्वी में मराठों ने कोटा और बूंदी पर आक्रमण किया। उसके बाद 1728 ईस्वी में डूंगरपुर बांसवाड़ा के शासकों ने खिराज देना स्वीकार किया। तो यहाँ पर इनको स्वीकृति मिल जाती है मराठों को और धीरे-धीरे पूरे राजस्थान में ही ये फैलने लग जाते हैं। ठीक है, 22 अप्रैल 1734 में मराठों ने बूंदी के शासक बुद्ध सिंह को पुनः वहां का शासक बना दिया। यह मराठों का राजस्थान की राजनीति में प्रथम हस्तक्षेप था।
इससे यहाँ के शासक भयभीत होने लगे और उन्होंने मराठों के विरुद्ध कोई ठोस नीति बनाने का निर्णय लिया। तो यहाँ पर शासकों के लिए बहुत ही विकट स्थिति आ चुकी थी। तो सबसे पहले राजपूतों ने क्या किया, हुरडा सम्मेलन जो है वह बुलाया। राजस्थान के राजपूत राजाओं ने मराठों की बढ़ती शक्ति को रोकने के लिए 17 जुलाई 1734 को हुरडा कहाँ है, भीलवाड़ा में एक सम्मेलन बुलाया, जिसकी अध्यक्षता जो है मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह सेकंड ने की। इसमें आमेर के सवाई जय सिंह, जोधपुर के अभय सिंह, नागौर के बख्त सिंह और कोटा के महाराव दुर्जन साल आदि शासकों ने भाग लिया। तो मराठों का जैसे जैसे यहाँ पर एंट्री हो रही थी तो राजाओं के लिए ये संकट की बात थी। तो उन्होंने क्या किया कि सभी राजपूत शासकों को एक जगह बुलाया। उन्होंने 17 जुलाई 1734 ईस्वी को एक सम्मेलन जो है वह किया, जिसमें सभी राजाओं को बुलाया। तो नाम याद रखें कि आमेर के सवाई जयसिंह यहाँ शामिल हुए थे, जोधपुर के अभय सिंह शामिल हुए, नागौर के बख्त सिंह, कोटा के महाराव दुर्जन साल, ये सभी शासक शामिल होते हैं। और इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह सेकंड। कि यहाँ आकर जो है वो आपसी जो है वार्तालाप करके और इस समस्या को कैसे निपटाया जाए। तो ये चीज़ जो है देखिए बहुत अच्छे तरीके से स्टोरी की तरह ही आप इस चीज़ को समझिए, फिर हम इसके क्वेश्चन आंसर जब करते हैं तो आप लोगों को ये चीज़ और भी क्लियर हो जाती है कि आपके एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस सम्मेलन में एक अहदनामा तैयार किया गया, जिसमें यह निश्चित हुआ कि सभी एक दूसरे के साथ मिलकर रहेंगे। एक का शत्रु व मित्र दूसरे का शत्रु व मित्र होगा। कोई भी नई योजना सभी मिलकर निश्चित करेंगे। वर्षा ऋतु के बाद रामपुरा में सभी एकत्रित होंगे, किंतु ये सभी शर्तें कागज तक ही सीमित होकर रह गई, इसकी कोई पालना नहीं की गई। तो सम्मेलन में तो ये सब चीजें जो हैं वह बताई गई कि हम एक साथ मिल जाएँगे और हमारा जो शत्रु होगा, एक का शत्रु वही सभी का शत्रु होगा। तो इस तरीके की योजना जो है यहाँ पर बनाई जाती है, लेकिन इसकी कोई भी पालना नहीं हो पाती है। कई बार एग्जाम में देखिए हुरडा सम्मेलन किस डेट को बुलाया गया, अध्यक्षता किसने की, कौन-कौन शामिल हुआ, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। राजपूत शासक जाति, भाषा, रीति रिवाज, परंपरा की दृष्टि से समान थे, फिर भी उनमें एकता का अभाव था। आमेर के सवाई जयसिंह की उदासीनता और निर्णयों की अस्पष्टता ने मराठों के विरुद्ध नीति को असफल बना दिया। तो यहाँ पर सवाई जयसिंह जो थे उन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया और उनके जो निर्णय थे वो भी स्पष्ट नहीं हो पाए थे, जिस वजह से ये जो नीति बनाई गई थी वो असफल हो गई।
इससे मराठों का राज, राजस्थानी शासकों पर प्रभुत्व बढ़ता गया। अब जब बाहर के दुश्मन को ये पता लग जाए कि यहाँ पर तो एकता नहीं है तो उसे बहुत आसानी से जो है यहाँ पर एंट्री मिल जाती है। पेशवा बाजीराव ने राजस्थान नीति का आकलन करने के लिए, बाजीराव ने राजस्थान नीति का आकलन करने के लिए अपनी माता राधाबाई को 1735 ईस्वी में राजस्थान में तीर्थ यात्रा पर भेजा। अपनी माता के सम्मान सहित सकुशल लौट आने पर पेशवा बाजीराव अगले ही वर्ष राजस्थान के दौरे पर आए और यहाँ से चौथ वसूली की। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले तो पेशवा बाजीराव ने क्या किया मराठों के कि राजस्थान नीति का सबसे पहले आकलन कर लिया कि उनकी माता जो है वो सकुशल जो है तीर्थ यात्रा यानी अजमेर से वापस आ गई हैं, यानी वहाँ पर जो है आराम से प्रवेश किया जा सकता है। तो यहाँ पर राजस्थान के दौरे पर आते हैं नेक्स्ट ईयर और यहाँ से चौथ वसूली जो है वो प्रारंभ भी कर देते हैं। तो होता तो ये इसी वजह से है क्योंकि जो राजपूत शासक थे उनमें ही एकता का अभाव हुआ। राजस्थान के उत्तराधिकार संघर्ष में मराठा भूमिका 1743 ईस्वी से 1750 ईस्वी में। तो 18वीं शताब्दी में राजस्थान के राजपूत शासकों में उत्तराधिकार के लिए संघर्ष होने लगा। यही कारण था कि मराठों को उत्तराधिकार के निर्णय में दखल का अवसर मिल गया। अब जब दो पार्टियाँ जो है वो आपस में लड़ रही हों तो बाहर तीसरी पार्टी आकर जो है समझौता करने लग जाती है तो उसका प्रभुत्व जो है और भी बढ़ जाता है। ठीक है, कहने को तो उत्तराधिकार जो संघर्ष हो रहा था उसमें मराठा जो है वो हस्तक्षेप करने लगे कि नहीं, ये जो यही उत्तराधिकारी बनेगा या दूसरा उत्तराधिकारी बनेगा। तो उन दोनों में तो आपस में सुलह हो रही थी, लेकिन राजपूत शासकों को ये नहीं समझ में आ रहा था कि मराठे धीरे धीरे अंग्रेज़ों की तरह वहाँ पर भी एंट्री कर रहे थे। जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष। तो जयपुर उत्तराधिकार संघर्ष जो काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ उदयपुर के महाराणा अमर सिंह सेकंड की जो पुत्री है चंद्र कुंवर बाई, इनका विवाह सवाई जयसिंह के साथ 1708 ईस्वी में होता है। लेकिन यहाँ पर एक शर्त रखी जाती है, और वो क्या शर्त रखी जाती है कि मेवाड़ की राजकुमारी से उत्पन्न पुत्र ही जयपुर के सिंहासन पर बैठेगा। चाहे सवाई जयसिंह की जो पहली जो रानी थी उनके पहले ही कोई पुत्र हो, लेकिन फिर भी अमर सिंह सेकंड ने ये शर्त रखी सवाई जयसिंह से कि उनकी जो पुत्री का जो पुत्र होगा वही जयपुर के सिंहासन पर बैठेगा, वही उत्तराधिकारी होगा, भले ही वो छोटा क्यों ना हो। 1743 में सवाई जयसिंह की मृत्यु हो गई।
तो मेवाड़ की राजकुमारी चंद्रकुमारी बाई से उत्पन्न पुत्र माधव सिंह ने अपने मामा महाराणा जगत सिंह सेकंड, इनके सहयोग से सवाई जयसिंह के ज्येष्ठ पुत्र ईश्वरी सिंह को चुनौती दी। तो देखिए, सवाई जयसिंह जो है उनका बड़ा पुत्र था ईश्वरी सिंह, लेकिन यहाँ उत्तराधिकार जो है किसको बनाया गया? माधव सिंह को बनाया गया, क्योंकि शर्त जो है वह रखी गई थी तो इस शर्त की पालना होनी थी। तो यहाँ माधव सिंह और ईश्वरी सिंह इनमें दोनों में ही जयपुर उत्तराधिकारी संघर्ष होता है। मर, मराठा सरदार मल्हार राव होलकर द्वारा माधव सिंह का पक्ष लिया गया। तो यहाँ जो मराठा थे उनका तो काम ही यही था कि यहाँ पर कैसे यहाँ पर प्रवेश करें, तो यहाँ उन्होंने माधव सिंह का पक्ष लिया। ईश्वरी सिंह और माधव सिंह के बीच में कौन सा युद्ध होता है? राजमहल का युद्ध या बगरू का युद्ध होता है। अपने सेनापति हरगोविंद नाटाड़ी की कुटिलता के कारण ईश्वरी सिंह को आत्महत्या करनी पड़ी थी और माधव सिंह मराठों के सहयोग से जयपुर का शासक बन गया था। ठीक है, तो मराठों ने किसका साथ दिया था? माधव सिंह का साथ दिया था। और ईश्वरी सिंह जो है यहाँ पर पराजित होता है। ईश्वरी सिंह जो है उसी को वैसे गद्दी पर बैठना था, लेकिन माधव सिंह का साथ मराठे देते हैं और वह गद्दी पर बैठता है, जयपुर का शासक बन जाता है। जोधपुर उत्तराधिकार संघर्ष, तो जयपुर की तरह ही जोधपुर में भी मराठों ने हस्तक्षेप किया। यहाँ भी वहाँ भी राम सिंह और बख्त सिंह के बीच में उत्तराधिकार संघर्ष प्रारंभ हो गया। दोनों ही मराठा सहायता के प्रयास में जुट गए। पेशवा सिंधिया व होलकर के हस्तक्षेप बढ़ गए। अंततः राम सिंह राम सिंह को राज्य का आधा भाग मिल गया। मारवाड़ का विभाजन ही नहीं हुआ, बल्कि उसकी आर्थिक दशा भी शोचनीय हो गई। तो ये लोग तो ऐसा सोच रहे थे कि हम जो है गद्दी पर बैठ गए हैं, बल्कि यहाँ तो विपरीत स्थिति हो रही थी। जब दो गुट बन जाते हैं एक ही जगह पर तो आर्थिक दशा तो खराब हो ही जाती है। व्यापार नष्ट हो गए, कृषि बर्बाद हो गई और मराठों की मांगे दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। वे कोई समझौता करने पर सहमत नहीं थे। चौथ वसूली जो है वो यहाँ करने लगे। ठीक है, मेवाड़ में उत्तराधिकार संघर्ष, तो मेवाड़ में संघर्ष जो है किस किस के बीच में होता है? 1761 में महाराणा राज सिंह द्वितीय की मृत्यु होने से हरि सिंह को मेवाड़ के राज सिंहासन पर बैठा दिया गया। तो यहाँ पर राज सिंह सेकंड जो है उनकी मृत्यु हो जाती है और हरि सिंह को मेवाड़ के राज सिंहासन पर बैठा दिया जाता है। लेकिन कुछ समय बाद मेवाड़ गद्दी के भी दो दावेदार हो जाते हैं, एक तो हरि सिंह और दूसरा रतन सिंह।
दोनों ने मराठों से सहायता प्राप्त करने के प्रयास किए। तो सबसे बड़ी गलती तो इनकी यहीं पर थी, ठीक है? आपस में समझौता ना करके इन्होंने भी मराठों से हेल्प मांगी। परिणाम स्वरूप गृह युद्ध में मराठा हस्तक्षेप होने लगा, जिससे मेवाड़ की सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रगति के मार्ग अवरुद्ध हो गए। राजस्थान के शासकों के पारस्परिक वैमनस्य के कारण मराठों का हस्तक्षेप बढ़ता रहा, फलतः यहाँ का विकास अवरुद्ध होने लगा। तो यहाँ राजपूत शासकों को मुगलों का, मराठों का, अंग्रेज़ों का, इनका सभी का सामना जो है वह करना पड़ा था। फिर देखिए, यहाँ पर मराठों के दुश्मन एक और थे, अंग्रेज़। तो अब राजपूत शासकों ने क्या किया कि मराठों से बचने के लिए अंग्रेज़ों से संधियाँ प्रारंभ कर दी थी, ठीक है। मुगल साम्राज्य के पतन और मराठों द्वारा फैलाई गई अराजक, अराजकता ने राजपूत शासकों, सामंतों तथा प्रजा में राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक अव्यवस्था उत्पन्न कर दी। ऐसी स्थिति में राजस्थान की तरफ़ अंग्रेज़ों का स्वाभाविक झुकाव हो गया। तो अब किसकी शरण में चले गए? अंग्रेज़ों की शरण में चले गए, उन्हीं से मदद मांगने मांगने लगे। वे अपनी शक्ति के विस्तार तथा अन्य राजनीतिक, आर्थिक लाभ प्राप्त करने के लिए राजपूत शासकों से मैत्री करने के लिए उत्सुक हुए। अतः 1817 और 1818 ईस्वी में राजपूत शासकों से अंग्रेज़ सरकार ने संधियाँ शुरू कर दी। तो यहाँ संधियाँ जो है कब से स्टार्ट कर दी थी? कौन सी संधि जो है अंग्रेज़ों से की राजपूत शासकों ने? 1817 से 1818 की संधि। राज, राजस्थान के राज्यों में सबसे पहले 29 सितंबर 1803 को भरतपुर राज्य ने अंग्रेज़ों के साथ संधि स्वीकार की। ठीक है, डेट याद रखें 29 सितंबर 1803 और भरतपुर राज्य। 1818 ईस्वी तक सिरोही राज्य को छोड़कर राजस्थान में सभी राज्यों ने कंपनी का संरक्षण स्वीकार कर लिया। सभी ने एक एक करके संधि जो है वह कर ली सिरोही राज्य को छोड़कर। केवल मारवाड़ के विरोध के कारण सिरोही से तत्काल संधि नहीं हो सकी एवं 1823 ईस्वी में संधि पर हस्ताक्षर हुए। उसके बाद 1823 में भी संधि हो गई। इस प्रकार अल्प समय में ही संपूर्ण राजस्थान अंग्रेज़ों के संरक्षण आ गया। तो अंग्रेज़ भी यही चाहते थे और यहाँ तो राजस्थान के शासकों ने खुद ही यहाँ पर उनसे संधि कर ली, लेकिन यहाँ पर ये नहीं जानते थे कि यहाँ पर भी इनका ही लॉस होगा, जो कि हम आगे चल के देखते भी हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है उसमें अंग्रेज़ों ने राजपूतों की हेल्प की थी या उनका अत्यधिक शोषण किया। संधियों के परिणाम क्या निकले इसके परिणाम संधियों के, जो अंग्रेज़ों से 1817-18 में जो संधि की गई थी। 1817-18 की संधियों के परिणाम स्वरूप।
अंग्रेजों को दिए जाने वाले खिराज से देसी शासकों की आर्थिक स्थिति खराब हो गई। अंग्रेजों को शासकों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का अवसर मिल गया। अंग्रेजों ने भी शासकों को शासकों को सामंतों के विशेषाधिकार तथा शक्ति नष्ट करने हेतु दबाव डाला। इससे सामंतों की प्रतिष्ठा को हानि पहुँची। स्वदेशी व्यापार, उद्योग, हस्तशिल्प नष्ट होने लगा। राजस्थान में ईसाई मिशनरियों का प्रवेश होने से इन्होंने ईसाई धर्म का प्रचार करना आरंभ कर दिया। तो राजस्थान में ईसाई मिशनरी जो है वो है भी प्रवेश हो गए और इन्होंने भी ईसाई धर्म का प्रचार करना आरंभ कर दिया, ठीक है। इसकी जनसाधारण में तीव्र प्रतिक्रिया हुई जो आगे चलकर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संग्राम में परिवर्तित हुई। तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है उसके पीछे कई कारण होते हैं, ठीक है। पहले मुगल जो हैं वह शोषण करते हैं, मुगलों की जो है जैसे ही समाप्ति होने लगती है उसके बाद मराठे जो हैं वो एंटर कर देते हैं। तो मराठे जो हैं वह भी खैराज और चौथ वसूली करते हैं। फिर सहायता के लिए संधियां अंग्रेजों से की जाती है, लेकिन अंग्रेजों के द्वारा तो अत्यधिक शोषण किया जाता है। तो आखिर में क्रांति तो बनती ही है, इसी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। अब देखिए चैप्टर जो है complete होता है और इसमें मुख्य शब्दावली जो है उनको भी आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कोई भी शब्द जो है वो कहीं पर भी मत छोड़िए जो आपकी सिक्स से टेंथ तक की ट्वेल्थ तक की बुक होती हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है आप जब हिंदी का जब एग्ज़ाम देते हैं तो हिंदी में भी कई शब्द जो ऐसे होते हैं जो आपने नहीं पढ़े होते हैं, तो क्या पता इन शब्दावलियां जो हैं ये भी आपके कहीं काम आ जाएं, तो इसलिए इनको भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए खिराज जो है वो शब्द हमने कई बार पढ़ लिया, ठीक है, कि अंग्रेज जो है वो खिराज वसूलते थे। तो खिराज क्या होता है? कृषि भूमि पर लगने वाला कर, ठीक है। और चौथ जो मराठे वसूल रहे थे तो ये मराठों द्वारा अन्य शासकों से लिया जाने वाला सुरक्षा कर। तो अब आपको ये पता चल गया होगा, हमने ये शब्द पढ़े थे, चौथ वसूली और खिराज वसूली, ठीक है। अहदनामा ये एक इकरारनामा है, यानी समझौता प्रपत्र है। नेक्स्ट देखिए अब इस चैप्टर के अभ्यास प्रश्न, तो चलिए फटाफट से इनका आंसर देने की कोशिश करें। थोड़ा सा मैं रोकूंगी और आप सोचिएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। अभी हमने ये चैप्टर जो है complete किया है। निम्न में से हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? महाराणा जगत सिंह सेकंड ने, सवाई जयसिंह ने, अभय सिंह ने या भक्त सिंह ने? तो फटाफट से इसका चारों का आंसर सोचिए कि अभी हमने क्या पढ़ा था। हुरडा सम्मेलन जो है किसने बुलाया था, अध्यक्षता किसने की थी, सोचिए। अभी अभी हमने इस चीज को पढ़ा था। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो देखिए सेवन्थ क्लास हो चाहे एट्थ क्लास हो, कुछ भी आपको नहीं छोड़ना है, ठीक है, वास्तव में यदि आप जॉब लेना चाहते हो।
तो 17 जुलाई 1734 को भीलवाड़ा में सम्मेलन हुआ और यहाँ अध्यक्षता की महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मराठा शक्ति को सर्वप्रथम डैश ने संगठित किया। तो क्या आएगा इसमें? मराठा जो शक्ति थी इसको सबसे पहले किसने संगठित किया था? तो हमने चैप्टर की जो केवल फर्स्ट लाइन ही पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी? ये मराठा शक्ति को सर्वप्रथम जो है शिवाजी ने संगठित किया। सेकंड देखिए, राजस्थान के राज्यों में सर्वप्रथम 29 सितंबर 1803 को डैश ने अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कर ली थी। तो सबसे पहले किसने की थी? भरतपुर राज्य ने की थी। ठीक है, यहाँ आ जाएगा 29 सितंबर 1803 को भरतपुर राज्य ने अंग्रेजों के साथ संधि स्वीकार कर ली थी। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, तो ये प्रश्न जो है वो यूँ ही नहीं है, कई बार क्या होता है कि इन अभ्यास प्रश्न से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। पेशवा बाजीराव की मराठा नीति क्या थी? तो याद है आपको मराठा नीति क्या थी? यही नीति थी कि सबसे पहले तो उन्होंने राजस्थान की मराठों में किसने, जो बाजीराव थे उन्होंने सबसे पहले जो है राजस्थान नीति का क्या किया, आकलन किया। तो उसके लिए सबसे पहले अपनी माँ को भेजा था तीर्थ यात्रा पर राजस्थान में, और जैसे ही वो सकुशल वापस आ जाती हैं तो अगले ही साल जो है वो बाजीराव राजस्थान में जाते हैं और वहां से चौथ वसूली प्रारंभ कर देते हैं। राजस्थान में मराठों ने सर्वप्रथम कब और कहाँ प्रवेश किया था? तो कब किया था और कहाँ प्रवेश किया था? चलिए इसका आंसर जो है वो आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, ये है आपका होमवर्क, तो इसको ध्यान में रखिएगा कि आपका जो होमवर्क क्या है। राजस्थान में मराठों ने सर्वप्रथम कब और कहाँ प्रवेश किया? कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे जो हैं इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। ठीक है, तो चलिए ये चैप्टर जो है वो complete होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, इसी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। Thank you.